नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार्दाइस स्वीड़ी शड़ी पर एक बार फिर से स्वागत है आसा करता हूँ कि आप सबस्वस्त होंगे, शुरचित होंगे आज हम लोग order and ranking पर चर्चा करेंगे जैसा कि आप देख रहे होगे दोस्तों, order and ranking तो आज हम लोग जो है इस पर basic question लेंगे उसके बाद कल इसी का advance questions रहेंगा उस पर हम लोग discuss करेंगे तो देखते हैं दोस्तों जैसा कि आप देख रहे होंगे आज का motivational code है दोस्तों सपनों को पाने के लिए समझदार नहीं पागल बनना पड़ता है जी हां दोस्तों समझदार तो सभी हैं जितने भी लोग हैं सभी समझदार हैं लेकिन पागल जो रहेगा सफलता उसी को मिलेगी चलिए दोस्तों देखते हैं पहला question आपकी screen पर लिखा हुआ है क्या कह रहा है देखिएगा कितना हो जाएगा चेचे बारा यानि 32 आजाएगा अब करेंगे कैसे इसको देख लीजे दोस्तों दो चीज है या तो आपको लिफ्ट और राइड दिया रहेगा या तो आपको अपर और लोवर दिया रहेगा मतलब उपर और नीचे वाला पंक्ति में अगर रहेगा तो यानि कि बाया और दाया ऊपर और नीचे ठिक तो इस तरह का जब भी प्रश्न रहेगा अगर मालो मैं कहँ दूं कि एक पंक्ति है इसी में और मैं बोल दूं दोस्तों कि एक जो अस्थान है एक अस्थान 22 सिरे से 30 है लिफ्ट से 30 है दोस्तों और राइड यानिकि दाय सिर से चौथा यानि कि 6 से चौथा है तो पंक्ती में कुल टोटल कितने लोग हैं दोस्तों तो देखिएगा अगर हम इसको दोनों जोड़ देने 3 यह है 4 यह है इस तरह साथ हो रहा है लेकिन अगर जोड़े तेक दो 3 4 5 6 इस तरह तो 6 ही हो रहा है आखिर दोस्तों ये एक जादा कैसे हो गया एक जादा कैसे हो गया दोस्तों तो याद रखिए कि जब हमने दोस्तों इधर से जोड़ा तो एक दो और तीन जोड़ा ठीक दोस्तों फिर जब मैंने इधर से जोड़ा तो एक दो तीन चार जोड़ा अर्थात हम क्या देख रहे हैं दोस्तों कि यह जो बीच वाली संख्या है यह जो बीच वाला एक है दोस्तों इसको हमने इधर से भी काउंट कर लिया और इधर से भी काउंट कर लिया इसलिए दोस्तों दोनों को जोड़ करके दोनों को जोड़ करके एक घटा देते हैं अर्थात दोस्तों क्या फार्मूला बता है यानि कि लिफ्ट टोटल बराबर टोटल बराबर लिफ्ट प्लस राइट माइनिस वन उसी तरह दोस्तों अगर उपर नीचे है तो Double बराबर Upper Plus Lower Minus 1 दोनों सुत्रों में किया किसी को कहीं समस्या है दोस्तों अगर समस्या हो तो Comment जरूर करिएगा जहां भी आपको Problem हो आप Comment करिएगा और अगर समझ में आ रहा हो दोस्तो फो एक बार जय ही लिखिये दोस्तों चलिए देखते हैं अगला प्रस्ण क्या कह रहा है दोस्तों तो समझ में आए कि नहीं इसमें कितना हो जाएगा दोस्तों साथ और प्लस चब्विस दोनों जोड के एक घटा देंगे तो दोस्तों 32 हमारा एंसर आ जाएगा चलिए दोस्तों अगले प्रस्ण पर चलते हैं क्या कह रहा है कह रहा है 40 व्यक्तियों की एक पंक्ति में मडी सीर्स से 14 अस्थान पर है चलिए दोस्तों अब 40 व्यक्तियों की एक पंक्ति है और मडी सीर्स से सीर्स से यानि कि अगर हम इसको अपर कर दें और इसको lower या down कर दें तो देखें सीर्स से 14 अस्थान पर है यानि कि सीर्स से कितने अस्थान पर है 14 अस्थान पर है और फिर नीचे से उसकी इस्तिति क्या होगी ठीक है टोटल दोस्तों कितने लोग है 40 लोग है ठीक उपर से 14 अस्थान पर है तो नीचे से उसकी rank क्या होगी जी हां दोस्तों तो अब दिखिए जब भी इस तरह का प्रस्ण हो तो इसलिए प्रिसान होने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों हो चाहे लिफ्ट का निकालना हो चाहे राइट से निकालना हो तो याद रखीगा टोटल में आप एक जोड करके अगली संख्या घटा दीजिए क्या कहा हमने हमने कहा दोस्तों कि टोटल में आप एक जोड करके अगली संख्या घटा दीजिए तो कह रहा है पंक्ती में 40 तो 31 आजाएगा और 31 में से 4 घटाएंगे दोस्तों तो कितना आएगा आप पताईए 27 आजाएगा दोस्तों अर्थात आपसन नंबर C हमारा एकदम सही जवाब हो जाएगा दोस्तों इसको हल करने की जरूरत नहीं है देखते ही उत्तर आजाएगा अगर ना यकीन हो तो बता तो 40 में से 1 कम कर दिजे 15 साभा दूसतों तो दिकत नहीं । यस यह प्रस्ताइब क्या कह रहा है की व्यक्ति की एख पंक्ति में 22 और से Самर है चलिए दोस्तों यहीं पांक्ति है मन लिजे यहीं पर ए है 22지 शुलम है r 16 14 बी जो है कि आई और से सुलमआ owners यहाँ पर मन लीज एक व्यक्ति ए के दाई और चार और बी के बाई और पांच अस्थान पर बैठा है एक व्यक्ति है माली जी एक व्यक्ति यहीं कहीं बैठा है यह जो है एक दाई और तो चुकि एक यहां पर है इसका अगर दाया करेंगे दोस्तों तो इधर ही होगा और बी यहां पर है दोस् अब कह रहा है कि एक के दाई और चौथे अस्थान पर है यानि कि एक दो तीन चार तो चौथा अस्थान हो गया फिर कह रहा है बी के बाई और पांच वे अस्थान पर है तो एक दो तीन चार पांच तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कह रहा है कि पंक्ति में कुल कितने व आठ तो 16 में आठ जोड़ देंगे दोस्तों तो आठ सा कितना हो जाएगा चौबिस हो जाएगे दोस्तों अब देखिए टोटल पूछ रहा है लेफ्ट सी यह हो गया और राइट सी यह हो गया कह रहा है पंक्ति में कितने वक्ति हैं अर्थात हमको टोटल की संख्या निकालन हैं तो देखिए मैंने कहा क्या टोटल बराबर होता है दोस्तों लेफ्ट प्लस राइट माइनिस वन तो 16 और 24 चोड़ दीजिए दोस्तों 24 था 30 10 40 और 40 में से एक घटा देंगे दोस्तों कि आ जाएगा हमारा 49 आ जाएगा फिर से देखिए दोस्तों जब भी आपको इस तरह का प्रस्न मिल जाए जब भी आपको इस तरह का प्रस्न मिल जाए तो क्या करेंगे आप देखिए सब जोड़ दीजिए कितना है आपको लेफ्ट से 16 है 5, 4, 9, तो जोड़िए, 24, 10, 34, 34, 10, जैनि कि देखिए, 24, 36, 10, 40, 40 यह हो गया दोस्तों, और 9, यह हो गया 49, एक नाट रुग जाए गए, यहाँ पर हमने कुछ कर दिया, और देखिए, 16, 16, 16, 16, अब देखिए, उसके बाद क्या हो दोस्तों, बीच में कितने लोग हैं, तो 5 पांच यहां से बैठे, पांच यहां से, और चार यहां सित, पांच चार नव, और नव में से घटा देंगे, दोस्तों, आठ हा जाएगा, तो आप जोड़ेंगे तो 16 दूना 32 और चालीस, यह नि की टोटल कितने लोग होंगे दोस्तों, टोटल 40 लोग होंगे, जी हां दोस् अगर आप एक घटाने के चक्र में रहेंगे तो यहां पर आप नौ जोड़ेंगे तो यह 41 हो जाएगा 41 में से एक घटा देंगे 40 आजाएगा देखें फिर से देखिए एकदम आसान है सब जोड़ दीजिए और सब जोड़ के घटा दीजिए तो चलिए 16 प्लस 16 और प्लस 4 और प्लस 5 सब जोड़ दिए सब जोड़ के एक घटा दीजिए तो 16 दुनी 32 और पांचार 9 32 और 41 में से एक घटा देंगे दोस्तों 40 आजाएगा अर्था नापती जैसका एंसर हो जाएगा कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताईए कह रहा है कि लड़कों की एक पंक्ति में मोहन बाई और से अठारवा है चलिए एक पंक्ति है और यहीं पर मोहन है दोस्तों यह बाई और से अठारवा है जबकि सोहन दाई और से पंद्रावा है यहीं पर माली जैस सोहन है और यह दाई और से पंद्रावा है दोस्तों यदि रोहन मोहन के दाईं मोहन के दाईं पा बीच में है इसका मतलब कि मोहन और सोहन के बीच में आर रोहन है तो अगर इधर से पांच है तो इधर से भी तो पांच ही होगा दोस्तों तभी तो बीच में होगा भाई अगर इधर से पांच है तो इधर से भी पांच होगा तभी तो ये बीच में आएगा दोस्तों तो कह रहा कि पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या ग्यात कीजिए तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों सब जोड के एक घटा दीजिए तो सब जोड के एक घटाएंगे दोस्तों तो 15,5,20,5,25 और 25,10,35,35 और 8,85,13, अब 43 में से 43 में से दोस्तों एक घटा देंगे तो रथा ता एंसर किप्ता आजाएगा एनसर आ जाएगा हमारा 42 42 का मतलब non-update जिसका answer हो जाएगा कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताईए कहीं कोई दिक्कत हो तो फिर बताईए इसका मतलब समझ रहें कि नहीं दोस्तों कह रहा है कि रोहन-मोहन के दाएं से पाचवे ठिक इसका मतलब यहां बैठे हैं इदर करेंगे तो चार करेंगे देखेंगे देखया आघर तो कोई दिखकत नहीं दो सब जोड़ों करके एक कीवला जईए जैसे आगे चलते हैं कह रहा है दोस्तों 45 व्यक्ति कि एक पंक्ति में चयात किजिए – 20 लोग यह हो गए 15 लोग यह हो गए तो टोल कितना हो गया 22 ऊप 22 और 5 उछ bit Jewish साथ कितना हो गये ups 37 लोग साइंट इस लोग इसको जोड करके साइंत इस लो हो गये दोस्तों लेकिन टोटल हैं कितनीम दोस्तो 45 हैं तो 45 में से अगर हम scientist घटा दे दोस्तों कितना आ जाएगा देखें तो तीन तो यही आ गया और पांच यह अर्थाद बीच में कितने लोग होंगे दोस्तों बीच में हमारे आठ लोग होंगे कितने आठ लोग सी अप्सन हमारा सही हो जाएगा आगे चलते हैं अगला प्रसने देखिए दोस्तों कह रहा है व्यक्ति की एक पंक्ति में पी बाई और से तेरहवा है जबकि क्यों दाई और से पंद्रहवा है फिर उनके बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या ग्यात कीजिए यह दिकुल बेटी पंद्रहवा और क्यों यहां से पंद्रहवा है याँ से पंद्रहवा है अब चलिए इसके बीच में कुछ लोग बैठे हमको नहीं पता टोटल संख्या दोस्तों पंद्रहवा है तो याद रखीगा दोनों आप जोड़ दीजी दोनों जोडने के बाद अगर इससे ग्रणीन के जादा होगा दूस्तु तो दोनों जोड़कर के उसमें से घटाएंगे और अगर जो दोनों जोडने की से हम और इसक्राइब गए और 13 जोड़ेंगे दोस्तों तो 15, 10, 25, 3, 28 हो जाएगा और 28, 35 में से 28 घटा देंगे दोस्तों तो 8, 7, 15 अर्थात आप्शन भी जो है हमारा सही हो जाएगा कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताए कहीं भी समस्य हो दोस्तों कमेंट करिए अगले प्रस्ण पर चलते हैं क्या कह ग्याद कीजिए सेम उसी तरह है यक्स जो है बाई और से 22 हुआ जबकि वाई जो है दाई और से 25 अस्थान पर है तो उनके बीच की संख्या ग्याद कीजिए अलग नहीं है मैं दोस्तों होता क्या है कि जब भी दोनों का टोटल दोस्तों दोनों का टोटल जो है लिफ्ट प्लस राइट का योग जो है ये बड़ा हो किस से टोटल से किस से बड़ा हो दोस्तों टोटल से बड़ा हो तो क्या करते हैं तब लेट प्लस राइट जोड़ करके उसमें टोटल और दो घटा देती हैं यही याद रखेगा क्या घटाएंगे दोस्तों टोटल और दो तो 22 औ यानि कि 42 घटा देंगे 42 घटा देंगे कितना हो जाएगा दोस्तों 42 और 5 42 और 5 47 यानि कि answer क्या हो जाएगा दोस्तों 5 हो जाएगा 5 का मतलब 9 दीज़ समझ में आएक नहीं दोस्तों याद रखेगा जब दोनों का योग left plus right का योग जो है total से जादा हो दोस्तों तो left plus right के योग में से total और दो घटा देंगे ठीक जैसे देखिए कह रहा है कि बच्चों की एक पंक्त में महेस 22 और से 21 होँ है सुरेश दाई और से 22 होँ है यादि पंक्त में कुल 32 लोग है तो महेस और सुरेश के बीच में किते लोग है भाई हम देख रहे है 21 और 22, 22, 23, 43, 43 लोग टोटल हो गए उस तरह दोस्तों 32 लोग है यादि कि दिख रहे है left plus right वाला जादा है दोस्तों तो इस में से घटाईए और 2 और घटा दीजे जैसे अगले प्रस पर चलते हैं दोस्तों कह रहा है कि तीन व्यक्ति A, B, C पंक्ति में खड़े है यदि पाच व्यक्ति A और B के बीच में है ठीक A, B, C एक पंक्ति में है A, B, और C कह रहा है A और B के बीच में तीन व्यक्ति A, B, C खड़े हैं पांच व्यक्ति A और B के बीच में हैं, पांच व्यक्ति यहाँ पर हैं दोस्तों, आठ व्यक्ति B और C के बीच में हैं, आठ व्यक्ति यहाँ पर हैं, फिर क्या कह रहा है, तीन व्यक्ति C से आगे हैं, तीन व्यक्ति दोस्तों यहाँ पर हैं, एक नटो किएगा, तीन व्यक झाल्ति में अधिक्तम ब्यक्तियों की संख्या क्या होगी amerika 21 लोग यहाँ पर है पांच लोग यहां पर है आठ लोग यहाँ पर है और तीन लोग यहां पर हैं य एक B है 49, एक A है दोस्तो 40, यानि कितने लोग हैं? 40 लोग हैं, सब टोटल कर देंगे दोस्तों, इसमें चुकि डारेक्ट कह रहा था कि A और B के बीच में 5 व्यक्ति हैं, इसका मतलब इसके इसके बीच में 5 व्यक्ति हैं दोस्तों, तो इसलिए इसमें कुछ और जोड़ने द भी नहीं टोटल करेंगे, तो 8 लोग ये और 3 एक ये तो रथात 9 लोग हो जाएंगे, और 3 इधर हैं तो 9, 3, 12 हो जाएगा, और 21 हो जाएगा, सब जो टोटल कर लेंगे दोस्तों, तो 40 हमारा आइंसर आ जाएगा, यही है दोस्तों, अगला कुश्चन, कुश्चन नमबर 10 यह आपके लिए होमवर्क है, इसको लगाईएगा, सेम टू सेम इसी तरह है, जैसा कि अभी बताया, लास्ट वाला कुश्चन, कहीं भी समस्या हो, दोस्तों कमेंट करिएगा, और अगर आपको लग रहा हो, कि वीडियो काम का है, दोस्तों, लाइक करिएगा, सेर करिएग मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार धन्यवाद